Hello guys, welcome back to the YouTube channel. और आज हमारा डे ट्वेंटी है और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं द लीप startup. ये बहुत शानदार बुक है, मीन्स द lean startup. ये बहुत शानदार बुक है जो कि आपको एक ब्रॉड माइंड देगी। आप प्रॉपर किस तरीके से अपना business स्टार्ट कर सकते हो, अपना product कैसे क्रिएट कर सकते हो और उसको लाइव मार्केट में कैसे लोगों के पास पहुँचा सकते हो। ठीक है, बस मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि देखो, अगर आपने मेरी पहले की वीडियो नहीं देखी ना, जो मैंने अभी तक एक्सप्लेन की है डे नाइनटीन तक, तो वो आप एक बार जाके देख लेना जैसे ये वीडियो ख़त्म होती है उसके बाद देख लेना, क्योंकि मैंने उसमें product कैसे फॉर्म होता है, product फॉर्म करने के लिए एक entrepreneur का माइंडसेट क्या रहता है, फाइनेंशियल एजुकेशन क्या रहता है, हैबिट्स किस तरीके से फॉर्म करनी है, product की नीड कैसे समझते हैं, ये सारी बाकी बुक्स में हमने हमने डीप में डिस्कस किया है। जिसकी फास्ट लेन millionaire में, द साइड हसल में, ये सारी बुक्स हमने डीप में स्टडी की है और उनमें हमने प्रॉपर पर्टिकुलर फीडबैक निकाला है। और बुक का जो बेस्ट सार रहता है ना, बेस्ट सार को निचोड़ा है, उसके बाद ही प्रॉपर समरी आपको दी है, प्रॉपर आपको एग्जीक्यूशन स्टेप देखो आप उसमें देखकर आप प्रॉपर एग्जीक्यूट कर सकते हो, जो सार है वो आपको दिया गया है। ठीक है, इस बुक को स्टार्ट करते हैं। इस बुक में हमको मेनली तीन चीज़ों के बारे में बताया कि हम प्रॉपर एक product को कैसे बनाते हैं, ठीक है, उसको मार्केट कैसे करते हैं और उसको मेजर करके ग्लोबल लेवल पे कैसे पहुंचा सकते हैं, मतलब पहले लोकल लेवल फिर ग्लोबल लेवल पे कैसे मार्केट करना है, ये तीनों चीज़ों के बारे में बताया है। ठीक है, अपना business कैसे क्रिएट कर सकते हैं और उसको कैसे importance of development, learning from the customer feedback, ये भी हमको बहुत अच्छा सीखने को मिलेगा इसमें। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें स्टार्ट करते हैं। ठीक है, चैप्टर फर्स्ट है स्टार्ट। ठीक है, the author introduces the concept of the lean startup, emphasizing the need for a scientific approach to creating and managing successful startup. एक successful startup करने के लिए हमको एक साइंटिफिक अप्रोच अपनानी पड़ेगी। अगर हमारी साइंटिफिक अप्रोच नहीं होगी ना तो हम कुछ ना कुछ गलती करते रहेंगे। ठीक है, और साइंटिफिक किस बेस पे बोल रहे हैं वो ऑथर, वो मैं आपको आगे बताता हूँ। ठीक है, तो एग्जीक्यूशन स्टेप्स हैं जो फर्स्ट startup की है कि हमको पहले स्टार्ट कर देना है। ठीक है, आइडेंटिफाई अ problem और pain point in the market. ठीक है, ये मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया है फर्स्ट लेन millionaire में और कहते हैं हंड्रेड डॉलर startup में, इसको मैंने बहुत डीप में स्टार्ट किया, डिटेल में इसको एक्सप्लेन किया है। आइडेंटिफाई अ problem और pain point in the market, पहले आइडेंटिफाई करो मार्केट में problem क्या चल रही है, नीड क्या है। Second, develop a hypothesis about a solution to that problem, उस problem का पर्टिकुलर सॉल्यूशन बनाओ, product बनाओ और then create a build a minimal viable product MVP to test the hypothesis. ये भी मैंने पुरानी वीडियोस में डिटेल में एक्सप्लेन किया है, वो जो कि मैं अब इस वीडियो में आपको नहीं बताऊंगा। ठीक है, एक हमको मिनिमम वैल्यूएबल product क्रिएट करना है 99 से लेकर 999 तक। एक बार वो product क्रिएट हो जाएगा, फिर आपको क्या करना है कि आपके जो मार्केट में है उसको प्रमोट करना चालू कर देना है, ठीक है। चैप्टर टू आता है हमारा define, discuss the importance of defining the startup vision and mission and how to create a strategy to achieve it. But देखो जैसे कि आपने अब स्टार्ट तो कर दिया, आपका आपका स्टार्ट product स्टार्ट कर दिया, minimum viable product आपने इंट्रोड्यूस कर दिया, तो अब आपको ये क्लियर करना पड़ेगा आपका मिशन क्या है और विजन क्या है पर्टिकुलर product से रिलेटेड और पर्टिकुलर आपके startup से रिगार्डिंग। क्योंकि अगर आपका मिशन और विजन नहीं होगा ना तो आप फेल रहोगे। अब भी नहीं, स्टार्टिंग के दो महीने में फेल नहीं होगे, तीन महीने में नहीं होगे, तो छः महीने बाद, एक साल बाद आप ऑटोमेटिकली फेल हो जाओगे, जब तक आपका विजन और मिशन नहीं होगा, ठीक है। विजन और मिशन को डेवलप करने के लिए मैं आपको तीन स्टेप्स देता हूँ, ठीक है। First, define the long term vision and mission of the startup. अब आपको लॉन्ग टर्म विजन डिफाइन करना है कि आपका product किस फील्ड में के लोगों की ज़िंदगी बदलने वाला है, ठीक है। किस तरीके से आप लोगों की हेल्प करने वाले हो पर्टिकुलर problem सॉल्व करने में, ठीक है। पहला ये लॉन्ग टर्म अप्रोच नहीं। Second, identify the leap of faith assumption behind the business idea. अब आपका किस तरीके का विश्वास है और किस तरीके का business idea है जो आपका, उस पर विश्वास रखना है आपको, ठीक है। फेथ, ठीक है, जब तक आपका फेथ रहेगा उस पर प्रॉपर business idea उस पर फेथ रखो और उसको आपके जो startup का कहते हैं स्लोगन है उसमें ऐड कर दो, ठीक है, और उसको विजुलाइज करो, ठीक है। जब तक आपको product पे विश्वास नहीं हुआ ना तो आप आगे कैसे बढ़ोगे, ठीक है। business आइडियाज पे अपने विश्वास रखो और फिर उसको धीरे धीरे करके आगे बढ़ाओ, ठीक है। Third step, develop a testable hypothesis for each assumption, ठीक है। आपको प्रॉपर हाइपोथेसिस भी करनी है उसको आगे बढ़ाने के लिए, ठीक है। Chapter three, learn, this is one of the most important, ठीक है। अपने जितनी बेसिक चीजें थी आपको product स्टार्ट करने की, मिनिमल वायबल product <coughs> वाली, आपने product भी स्टार्ट कर दिया और आपने विजन भी आपका डेवलप कर लिया, मिशन भी डेवलप कर लिया। अब क्या होता है कि स्टार्टिंग में startup जो भी startups रहते हैं तीन से छः महीने, एक साल, दो साल प्रॉपर successful रहते हैं, पर उसके बाद फेल होने लगते हैं। उसके पीछे कारण है कि वो लर्निंग प्रॉपर नहीं कर पाते और वो हमेशा पुरानी जो आदतें हैं, पुरानी जो सोच है उसी पे एग्जीक्यूट करते रहते हैं। अगर कुछ नया नहीं सीखते तो उसको वो अप्लाई भी नहीं कर पाते। तो ठीक है, focus on the build measure learn feedback loop, ठीक है, ये आपको करना है, ठीक है, कि बिल्ड मेजर, देखो आपने बनाया चीज, उसको नापा और लर्न किया और फीडबैक लो लोगों से। Where startup test their hypothesis, learn from customer feedback. Customer feedback is the most important part to grow your business, ठीक है। जब तक आप कस्टमर की problem को सॉल्व नहीं करोगे और आगे नहीं बढ़ोगे ना, तब तक कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको बता बताया build a minimal product to test की एजम्पशन, ठीक है। जो आपने product बनाया उसको, जो आपका product है उसका रिजल्ट देखने के लिए आपने एमवीपी तैयार किया। अब एमवीपी तैयार करके आपको जैसे कि आप पर्टिकुलर उस product को सेल भी कर रहे हो और साथ साथ में आपको फीडबैक भी लेते जाना है, आप क्या और इम्प्रूव कर सकते हो जिससे कि बेटर एक्सपीरियंस हो पाएगा आपके कस्टमर का, ठीक है। जब तक आपका कस्टमर का बेटर एक्सपीरियंस नहीं होता जाएगा ना तो आपका जो कस्टमर का फीडबैक है, समझ रहे हो ना, अगर आप सोचते हो कि यार मेरी चीज़ तो बेस्ट है, लोग ही गलत हैं, तो उस तरीके से सोचते जाओगे ना तो आप अगले एक साल में ख़त्म हो जाओगे। Second, measure the result and gather feedback. अब जिस तरीके की चीज़ें चल रही हैं उस तरीके का, जिस तरीके की चीज़ें चल रही हैं ना उस तरीके की चीज़ों को मेजर करो। जब तक देखो, if you can measure you can improve, if you can not measure you can not improve. जब तक आप नापोगे नहीं तब तक आगे नहीं बढ़ोगे। Because if you can measure then you can जज योर एक्यूरेसी और जज you can, uh, you improve. जब तक आप आपकी गलती को मानोगे नहीं, ठीक है, तब तक आगे बढ़ोगे नहीं, ठीक है। अब आपने गलती मान ली, सीख ली, नाप तोड़ ली, फिर अब आपको क्या इम्प्रूव करना है वो देखना है। Third, learn from the feedback and adjust the product और स्ट्रेटजी अकॉर्डिंगली, ठीक है। आपके फीडबैक से सीखो और आगे बढ़ो, ठीक है। और यही रहता है जी चैप्टर थ्री तक। अब चैप्टर फोर आता है experiment. Introduce the concept of validate learning through iterative experimentation adaptation, ठीक। जब तक आपको इंट्रोड्यूस एक आपको कॉन्सेप्ट करना है कि जो भी आपके क्लाइंट है minimum viable product यूज कर रहे हैं <coughs> प्रॉपर, जैसे कि मैंने बताया कि experiment करो और उन लोगों को भी जो आप product सेल कर रहे हो ना उसको इंस्पायर करो, जैसे कि जो भी लर्निंग है वो आप अपनी डेली लाइफ में अप्लाई करें। अगर आपका कोई कोर्स है तो वो चीज़ों को अप्लाई करें और तभी आप उनको रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। लोग क्या करते हैं ज़्यादातर आधी चीज़ों को अप्लाई करते हैं, आधी चीज़ों को छोड़ देते हैं। तो प्रॉपर आप उनको कंसल्ट करो कि आपको पूरी चीज़ें अप्लाई करनी, ठीक है, experiment करनी बोलो लाइफ में। तो जैसे जैसे experiment करते जाएंगे वो वैसे वैसे चीज़ें आप इंप्रूव करते जाओगे आपके business में भी और पर्टिकुलर लाइफ में भी, ठीक है। तीन एग्जीक्यूशन स्टेप देता हूँ। Design experiment to test hypothesis. आपको प्रॉपर एक, अ, experiment तैयार करना है, जो भी आपकी हाइपोथेसिस, जो भी आपका product है उसको अप्लाई करने के लिए, ठीक है। Use split testing and other methods to gather data, ठीक है। स्प्लिट टेस्टिंग मतलब बांटो, जैसे कि अगर आपके पास प्रॉपर दस या बारह दोस्त हैं, आप product लॉन्च करने से पहले अगर आप प्रॉपर आपका idea या फिर आप नए लोगों से इंट्रोड्यूस करना चाहते हो आपके कस्टमर से, तो पहले आप आपके दोस्तों पर experiment करो कि उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा। अगर, अ, सही है इफेक्ट तो फिर आप आपके कस्टमर को भी देना चालू कर सकते हो, या फिर कस्टमर पे भी आप experiment कर सकते हो, आधे को ये experiment करा लिया, आधे को दूसरे को बिना experiment के, ठीक है। कोई पर्टिकुलर स्ट्रेटजी आई, कोई, अ, एल्गोरिथम आया, कोई टेक्निक आई, तो कोई टिप्स आई, तो आप उनको experiment करके आप चीज़ें देख सकते हो, ठीक है। Regularly review and adapt strategies based on the experiment result. अब जो experiment का रिजल्ट आया ना उसको प्रॉपर स्ट्रेटजीज को बेस करना कि क्या, क्या अप्लाई किया था, क्या से क्या रिजल्ट आया और उसको कैसे अडेप्ट कर सकते हैं हम हमारी, अ, अ, स्ट्रेटजीज को नए कस्टमर के साथ, ठीक है। Leap, discuss the concept of pivot, changing Strategy without changing vision and the persevere, ठीक है, staying on the current course decision, ठीक है। समझो इस बात को, देखो आपको जो आपका startup का idea है उसको रखे रहना है, ठीक है। अब आपकी एक स्ट्रेटजी काम नहीं कर रही है, समझ लो उस चीज को, ठीक है। social media पे जैसे कि हमारा क्या रहता है कि अब social media पे प्रॉपर हम वर्क कर रहे हैं, एक स्ट्रेटजी वर्क नहीं कर रही तो हम दूसरी स्ट्रेटजी वर्क करते हैं, ठीक है। और एक पर्टिकुलर problem, मैथ problem का एक तरीके से सवाल का आंसर नहीं आ रहा है तो हम ट्राई करते हैं कि दूसरे तरीके से उसका आंसर लाया जाए, ठीक है। हमको देखो कॉन्सेप्ट क्या है कि दो और दो चार होते हैं, आपको भी पता है, तीन प्लस एक भी चार होता है, ठीक है, एक प्लस तीन भी चार होता है। तो उस तरीके से आपको चीजें देखनी पड़ेंगी, ठीक है। आपका रिजल्ट, आपका मिशन कंप्लीट होना चाहिए, जो आपका विजन है ना वो पर्टिकुलर problem सॉल्व होनी चाहिए। आप स्ट्रेटजी दूसरी भी तरीके से भी जा सकते हो, जैसे कि पर्टिकुलर आपको एक डेस्टिनेशन पे जाना है तो वो समझो मुंबई जाना है, आप एरोप्लेन से जा सकते हो, ठीक है, आप बाइक से भी जा सकते हो, उसमें आपको खुद को ड्राइव करना पड़ेगा, बस से भी जा सकते हो, समझ रहे हो ना, पर्टिकुलर कार से भी जा सकते हो। बट ये आपको देखना है कि अगर बाइक से ना जाके आप किसी, अ, कहते हैं कार से जा रहे हो, एरोप्लेन से जा रहे हो, ठीक है, वो आपको देखना पड़ेगा कि आपका मिशन और विजन चेंज नहीं होना चाहिए, बाकी, अ, जो भी स्ट्रेटजी है वो बदलती रहेंगी, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, assess the result of experiment and decide whether to pivot और प्रिजर्व। आपको निकलना है या रखना है उस experiment के रिजल्ट आने के बाद। और अच्छा रिजल्ट आया तो रखो, रखे रहो, और मंदा का मतलब थोड़ा गंदा रिजल्ट आया तो उसको छोड़ो, ठीक है। Pivot when data suggest a change and strategies in necessary, छोड़ो तभी तब आपका डाटा सजेस्ट कर रहा है कि आप गलत वे में कर रहे हो चीजों को, ठीक है। Preserve when result align with expectation, अब जो आपकी एक्सपेक्टेशन है उसके रिगार्डिंग डाटा आ रहा है, उसके रिगार्डिंग रिजल्ट आ रहा है, उसके रिगार्डिंग काम हो रहा है तो काम कीजिएगा, ठीक है। सिक्स्थ टेस्ट experiment कर लिया हमने, लीप कर लिया, मतलब जो चीज़ें काम कर रही हैं उसके रिगार्डिंग हमने किया और, और स्ट्रेटजीज बदली भी जब हमको जरूरत पड़ी, ठीक है। सिक्स्थ आता है पॉइंट हमारा, emphasize the importance of testing assumption systematically and continuously, ठीक है। अब आपको इसके लिए थोड़ा समय पड़ेगा, थोड़ा डीप में जाना पड़ेगा। डेवलप अ हाइपोथेसिस टेस्टिंग प्लान, देखो आपका जैसे कि प्लान ऑफ एक्शन रहता है ना, ठीक है। अब जो आपका idea है ना, जैसे कि अब नए नए आइडियाज आ रहे हैं, आपका business बढ़ रहा है, नए नए लोगों के पास आ रहे हो, ठीक है। आपकी एक स्ट्रेटजी, अ, मध्य प्रदेश में काम कर रही है ऑडियंस को टारगेट करने के लिए, ठीक है, वो ही बंगाल में आपकी स्ट्रेटजी काम नहीं करेगी, क्योंकि वहाँ का लैंग्वेज कल्चर सब कुछ डिफरेंट है, ठीक है। तो उस चीज़ को देखना पड़ेगा। अगर आपको एक जगह आप पर्टिकुलर आपका business सफल है तो अगर आप दूसरी जगह आप जा रहे हो ना तो वो सारी चीज़ देखना पड़ेगा, ठीक है। सेकेंड थिंग कि continuously test and validate assumption, देखो चीज़ें सीखो, आगे बढ़ो, टेस्ट करो, आगे बढ़ो, टेस्ट करो, आगे बढ़ो, यही है।
Collect and analyse data to inform decision. अब आप कोई डिसीजन ले रहे हो ना, जैसे कि कोई भी, अ, एक बड़ा एक्शन लेने वाले हो, बड़ी स्टोर खोलने वाले हो या फिर कुछ एक्स्ट्रा करने वाले हो, ये आपको करना है, ठीक है। एनालाइज करो डाटा को, जो भी नई जगह पे खुल रहा हो, जो कोई फ्रेंचाइज खोल रहे हो या कुछ भी खोल रहे हो या कुछ आपका product लॉन्च करने वाले हो, तो उसके रिगार्डिंग research करो कि सही जा रहे हैं तो ही आपको करना है, और नहीं जा रहे तो छोड़ो और दूसरी लोकेशन देखो।
Now the next thing is that we have to measure that things that we are doing and the result we are producing. देखो, the much more you get in measuring and the more you improve. The thing that you can measure that you can improve easily, as I already said. ठीक है, तो ये बात मैंने आपको पहले भी किया है। Discuss the significance of actionable and metrics, the three of metrics, actionable, assessable and auditable. ठीक है, आप किस चीज़ पे एक्शन ले सकते हो, ठीक है, एक बार आप मेजर कर सक करोगे तो किस चीज़ को एसेस कर सकते हो और किस चीज़ में आप, अ, बदलाव ला सकते हो, ठीक है। आइडेंटिफाई की, अ, मैट्रिक्स फॉर द business, आपके business के मैट्रिक्स, अ, क्लियर करो, ठीक है। Focus on the actionable metrics that guide you in decision making. जो आपको ग-, डिसीजन मेकिंग में प्रॉपर गाइड करती है ना, उस चीज़ पे डिसीजन लेना चालू करो। Next is regularly measure and analyse metrics to inform studies, ठीक है। अब आपको स्टडीज जो आपकी बन रही है, आप उनमें कोई बदलाव चाहिए या नहीं चाहिए, उसके रिगार्डिंग आपको पहले काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको प्रॉपर मैट्रिक्स को अपडेट करना पड़ेगा, जो भी आप एक्शन ले रहे हो, जो भी स्टडीज आपको मेजर कर रहे हो, तो वो चीज़ें आपको करनी पड़ेगी, ठीक है। और नेक्स्ट आते हैं हम pivot और पिजर पे, हमने पहले ही बात की है, बैच पे हम बात करते हैं एक बार फिर से, ठीक है। Discuss the benefit, uh, of small batches size, ठीक है। Advantage of rapid continuous, uh, deployment और डेवलपमेंट, ठीक है। तो आपको बैचेस का मतलब देखो हर चीज़ का अलग-अलग रहता है, ठीक है। अगर product इंडस्ट्री में हो आप, प्रॉपर एक फिजिकल product क्रिएट कर रहे हो, तो आपको बैचेस क्रिएट करना पड़ेगा, छोटे-छोटे बैचेस 100 के क्रिएट कर सकते हो, 1000 के क्रिएट कर सकते हो, जो जिसमें में आपको कंफर्टेबल फील करे, हल्का भी रहे और प्रॉपर आप उस पर चीज़ों को मेजर भी कर पाओ, ठीक है। नेक्स्ट, अ, कि हमको उसको मेजर करना है। अगर आप product इंडस्ट्री में हो तो आपको प्रॉपर मॉड्यूल बनाने पड़ेंगे कोर्सेज के, आप किस मॉड्यूल में क्या सिखाने वाले हो, ठीक है, ये समझना पड़ेगा। Chapter 10 grow, grow is the most and ultimate thing for this thing, मतलब समझ रहे हो ना, इस चीज़ का अल्टीमेट गोल क्या है हमारे startup स्टार्ट करने का, कि हमको ग्रो करना है और business को एक्सपेंड करना है, ठीक है। Explore strategies for scaling, uh, Startup after achieving product and market fit. ठीक है, आपका, आपको अब ये पता चलेगा कि आपका जो product है मार्केट में फिट है, ठीक है, बेस्ट थिंग है, जो आपको experiment करके फीडबैक से भी आपने सीखा, ठीक है, अब आपको पता चल गया, चल गया कि आपका मार्केट में जो product है वो बेस्ट है, ठीक है, आपको फ्यूचर में भी फीडबैक लेने, बट अब टाइम आ चुका है आपके product को business ग्रो करने का, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपको दो चीजें ही करना है, आपको focus on customer acquisition and retention. अब आपका नेक्स्ट स्टेप क्या है कि आपको कस्टमर को लाना है, जितने कस्टमर एक्वायर कर सको, जितने कस्टमर एक्वायर करो, मार्केटिंग से करो और प्रमोशन से करो, वो बहुत तरीके के प्रमोशन रहते हैं, इन्फ्लुएंसर प्रमोशन चालू करो, एडवर्टाइजमेंट करना चालू करो, गूगल एड्स चालू करो, ठीक है, फिजिकल लोकल में सेल्स एग्जीक्यूटिव लगाओ, उस तरीके से सेल्स करना चालू करो, कोल्ड कॉलिंग करना चालू करो अगर आपका business है, ठीक है। कोल्ड कॉलिंग के ऊपर मैं आपको एक डिटेल में, बहुत डिटेल में वीडियो बनाऊंगा, बट आपको एक छोटा सा idea दे देता हूँ। Cold calling बनाऊँ the best way to market your product और सेल your product. वो क्यों है? क्योंकि देखो, अगर आप ईमेल भेज रहे हो ना, आप लाख लोगों को ईमेल भेज रहे हो ना, उसमें से रिप्लाई ये मान के चलिए मुश्किल से पाँच हज़ार, तो मैंने आपको बहुत बजान बोल दिया, एक हज़ार लोगों का रिप्लाई आ सकता है। वहीं आप कोल्ड कॉलिंग कर रहे हो ना, अगर आप सौ लोगों को जेन्युइन जो आपको लीड्स आई हैं, सौ लोगों को कर रहे हो ना, तो आप उसमें से दस product निकाल सकते हो। कोल्ड कॉलिंग का ये इफेक्ट रहता है, और ये मैं मेरे business के लिए भी करता हूँ, ठीक है। डिजिटल मार्केटिंग के लिए मैं यही सेम फॉर्मूला अपनाता हूँ और उसमें अच्छे रुपए निकालता हूँ, ठीक है। डिजिटल मार्केटिंग के बाद आते हैं हम सेकंड business की लीड जनरेशन के रिगार्डिंग दूसरी कंपनियों के लिए, ठीक है, तो उनके लिए भी सेम फॉर्मूला अपनाता हूँ मैं कोल्ड कॉलिंग का, जो बैक बैक एंड कॉल को कोल्ड कॉलिंग रहती है। तो ये चीज़ें बहुत ब्रॉड माइंड में आपको देखोगे ना तो बहुत ज़्यादा इफेक्ट करती हैं। आपको प्रॉपर एक स्क्रिप्ट बनानी पड़ेगी कोल्ड कॉलिंग के लिए, ठीक है, जो आपको हेल्प करेगी कस्टमर एक्वायर करने में, और रिटेंशन में आपको इसलिए इस तरीके से फोकस करना है कि कस्टमर के साथ एक लॉन्ग टर्म अप्रोच में आपको रिलेशनशिप बनाना है, जो कि आपके साथ एक फैमिली टाइप बन जाए, ठीक है। एक बार आप कस्टमर की केयर करो तो फिर ऑटोमेटिकली कस्टमर आपसे ही product लेगा और किसी से नहीं लेगा। Next, implement strategies for scaling the business while maintaining a lean and agile approach, ठीक है। अब आपको आपकी मिशन और विजन तो क्लियर है कि आपको आपके business को आगे बढ़ाना है, ठीक है, पर उसके साथ साथ भी आपको स्केलिंग करनी, बड़े लेवल पे आपके product को सेल करना है, और उसके साथ साथ जो आप कर रहे हो वो चीज़ों को तो करना ही है। करंट अप्रोच को आपको नहीं भूलना है। अगर आप ऑफलाइन में मार्केट को product को प्रमोट कर रहे हो, ठीक है, बढ़िया है, आप ऑफलाइन में अच्छी तरीके से लोगों को तक पहुंच रहे हो, वो बड़ी बात है। बट अब आपकी टाइम आती है, अब आपकी बात आती है कि अगर आप ऑनलाइन जाकर रील्स, इंस्टाग्राम या फिर आप youtube पे जाके अच्छा ऑडियंस गैदर कर सकते हो तो जाओ, ढूंढो भूलो मत। बट आप ऑनलाइन जाकर अपनी ऑफलाइन business को भूल गए ना तो फिर दिक्कत आई। तो ऑफलाइन पे भी उतनी ही नज़र रखनी है और फिर उसको एक्स्ट्रा टाइम बच रहा है ना, उसमें आपको ऑनलाइन जाना है, ठीक है। तो दोस्तों आज की book summary the lean startup इतना ही। आप सबसे मिलते हैं अगली वीडियो में डे ट्वेंटी वन पे अगली बुक डिस्कस करेंगे। अगर आप कोई बुक सजेस्ट करना चाहते हो तो कीजिए। आप सबसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद, वंदे मातरम।